Good morning 7th class, कैसे हैं बिटा आप लोग देखिए आज हम class 7th के अंदर chapter 2 का video number 15 लेकर के आए हैं हम chapter जो है वो complete कर चुके है तो आज जो हमारा काम रहेगा वो काम रहेगा हमारा mainly question answers start करेंगे हम आज तो आज हम कोशिश करते हैं कि छोटे question answer कर लेते हैं और बड़े question answers हम next video के अंदर करेंगे देखिए सबसे पहले और हिंदी में बिटा आप लोगों को तो बिल्कुल भी दिक्कत होनी नी चाहिए कि आपके तो answers भी आपके questions के साथ हैं तो आप लोग साथ के साथ ही ने learn करते रहें ताकि आप पर बहुत ज़्यादा burden नहीं आए बात के लिए clear है तो देखिए यहाँ पर first रिक्तिस्थानों की पूर्ती क्या है मानव पाचन के मुख्य चरण देखिए मैंने आपको सारे पाचन के चरण बताए थे क्या चरण है वो सारे आपको लिखने है मतलब सबसे पहला काम क्या था मूह में खाना रखना यानि अंतगरन उसके ब निशकाशन यानि उसके बाद जो वेस्ट है उसको बाहर निकालना यह हमारे पाचन के मुख्य चरण मुख्य प्रक्रियाएं है ठीक है मानव शरीर की सबसे बहुत इंपॉटेंट है ये मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथी कौन सी है यक्रत है ठीक है अब देखिए next आ टोनों का सरावन होता है ठीक है शुद्राथ यानि छोटी हांट़िक बिट्टी पर अगली के समान होते है उन्हें क्या कहते हैं दीर्घो हो जाले में मैंने आपको बताया थाहा था कहता sentences कि zur रिक्त स्थान है तो आपको हाथ के हाथ यह याद भी होई जाने चाहिए ठीक है उसके बाद सत्य और सत्य देखिए मंड का पाचन आमाशे में होता है क्या बिल्कुल गलत बात है मंड यानि स्टार्च का ही दूसर रूप है और आमाशे से पहले ही इसका पाचन होने लग जा के साथ मिलाने में सहायता करती है बिल्कुल सही बात है क्योंकि बोजन जीब पर ही लसलस हो जाता है लार जो है जीब के जीब गरंती जीब के पास ही लार गरंती होती है पिताश्य में पित्तरस एस्थाई रूप से भंडारित होता है बिल्कुल भंडारित होता है पिताश हमारे जो घर के जानवर होते हैं थर देखिए सही आपको निशान यहां पर लगाना है देखती है क्या है ये वसा का पूर्ण रूपेण पाचन जिस अंग में होता है पूरा का पूरा पाचन वसा का छोटी आत के अंदर होता है तो इसको हम कहेंगे शुद्रात्र में होता है ठीक है जल का आवशोशन बेटा बहुत important है दोनों question जल का आवशोशन कहा होता है व्रहधात्र यानि बढ़ी आथ में मैंने आपको बताया था बढ़ी आथ में पानी आवशोशित किया जाता है clear है तो यह हमारा यहाँ पर question complete हुआ अगला देखिए column A में दिये गए कतनों का मिलान column B में दिये गए कतनों से कीजिए ठीक है मिलान आपको करना है column A और column B का तो देखिए खाद ये घटक कौन सा है आपका खाद ये घटक ठीक है उसके बाद में कार्बो हाइडरेट क्या है ठीक है उसके बाद में आपका protein के साथ किसको मिलाएंगे और वसा के साथ आप किसको मिलाएंगे तो सबसे पहले वसा का प्रोटीन होता है ऐमीनू अमल कार्बोहाइड होती है शरकरा और खाद्य घटक क्या होते हैं इस तरीके से आपका question match the columns complete question number देखिए five ठीक है देखिए क्या कह रहा है दीर गुरूम क्या है कहां पाए जाते हैं क्या काम होते हैं सबसे पहले दीर गुरूम क्या है बेटा मैंने आपको बता है तो छोटी आथ जो होती है ना छोटी आथ के अंदर वाले हिस्से पर उंगली के जैसी उभ्री हु है कि या रसांग कुर कहते हैं ठीक है कहाँ पर होते हैं यह कहां पर पाई जाते हैं दूसरा question कहां पाय जाते हैं आं TE बिति पर शुद्राआत्र यानी छोटी आत्री आंथक यान डि मतलब क्या है क्या क्या है है क्या थे है द्रोच्छ् naj honor पर और नाषर लिए ना शरीर को बढ़ा लेगा, आकार बढ़ा लेगा, जिससे कि जादा से जादा आवशोशन किया जा सके। और उसके अलावा रक्त वाही काऊं में पस्थित जो रक्त होता है, उनको क्या कहता है कि पानी का आवशोशन करके विभिन्वागो तक रक्त की सहायता से पहुचाने में मदद करता है तो ये हमारे दीर डिरोम का बहुत ही important काम होता है ये question भी important है ठीक है next question देखते है बिटा कि पित कहां निर्मित होता है भोजन के किस घटक के पाचन में सहायता करता है देखिए पितरस पितरस कहां बनता है यक्रत में बनता है ठीक है यक्रत में बनकर के पिताशे नाम की एक जगह है जहां पर जाकर स्टोर हो जाता है बनता कहां है यक्रत में ठीक है और उसके बाद कहां जाकर यह स्टोर हो जाता है पिताशे नामक एक ग्रंथी के अंदर जो है संग्रहित जाकर हो जाता है ये तो था कि ये बनता कहा है ठीक है इसके बाद भोजन के किस घटक के पाचन में सहायता करता है ये तो पित्रस है ना बेटा ये वसा के पाचन में सहायता करता है वसा का पाचन मतलब जो आप तेलिये चीज खाते हैं जो आप चिकने पदात खाते है ठीक है बहुत जादा कर बोहाई डेड वाला फैटी खाना जब आप खा लेते हैं ओईली फूर तो उसे पचाने के लिए क्या जरूरत होती है बेटा पितरस की जरूरत पढ़ती है तो इसके आगे के next questions हम पढ़ेंगे next video के अंदर अब तक के लिए आप क्या करेंगे यह सारे के सारे questions आप CW में complete करेंगे लिखेंगे और साथी साथ आप इने याद भी करते चलेंगे ओके थैंक यू